Hi, welcome to my channel. इस वीडियो में सॉल्व करेंगे question number fourteen. A defective briefcase costing rupees eight hundred is being sold at a loss of eight percent. Means CP दे दिया है आपका eight hundred rupees and loss percent दे दिया है एट परसेंट। अब कर रहा है कि if the price is further reduced by five percent find its selling price. तो आपको एसपी निकालना है। तो यहाँ पर जो पहले पहले दिया हुआ है कि डिफेक्टिव ब्रीफ केस का जो सीपी है वो दे दिया है, तो जो दिया हुआ है इसको हम पहले लिख लेते हैं। तो CP of the defective briefcase, briefcase, तो डिफेक्टिव ब्रीफ केस का जो सीपी दिया है वो दे दिया है एट हंड्रेड रुपीज़। अब यहाँ पर Loss परसेंट दे दिया है and also loss percent is eight percent, ठीक है। तो यहाँ पर अब निकाल सकते हैं हम, सो एसपी निकाल सकते हैं, SP of the defective briefcase. तो ये फॉर्मूला क्या होता है, एसपी इक्वल टू होता है सीपी, यदि आपका सीपी दिया हुआ है और Loss परसेंट दिया हुआ है तो होता है formula CP multiplied by hundred में से क्या करते हैं, माइनस कर देते हैं loss percent, loss percent whole upon hundred. Okay, ये फॉर्मूला होता है। यहाँ पर जो है सीपी की वैल्यू जो है एट हंड्रेड है और यहाँ पे हो जाएगा hundred minus eight percent, eight upon hundred. तो यहाँ पर देखिए दो जीरो जो है, दो जीरो कैंसिल हो जाएगा यहाँ पर और एट बचेगा, एट मल्टीप्लाइड बाई यहाँ माइनस करेंगे मिलेगा नाइन्टी टू, मल्टीप्लाई कर लेते हैं तो एट टू जो सिक्सटीन का six, one carry over, eight nine seventy two, seventy three, seven hundred thirty six rupees मिल गया आपका एसपी। लेकिन यहाँ पर जो एसपी निकला है उसमें बोल रहा है कि if the price is further reduced by five percent, मतलब ये जो प्राइस निकला है, जितने प्राइस में बेचा जा रहा है, इसको फाइव परसेंट से और रिड्यूस कर दिया गया, तब बताइए कि वो एसपी क्या होगा। तो यहाँ पर लिख सकते हैं कि further, further reduced price, further reduced SP, price मतलब क्या है, SP, selling price. Okay, further reduced SP जो होगा वो कितना हो जाएगा, देखिए सेवन हंड्रेड थर्टी सिक्स पहले था, अब इसको रिड्यूस कर दिया गया, माइनस कर दिया गया, कितना, फाइव परसेंट से। फाइव परसेंट से करने का मतलब क्या हुआ कि सेवन हंड्रेड थर्टी सिक्स का आप जो है फाइव परसेंट निकालोगे और जो भी आएगा इसमें से माइनस कर दोगे, तो इसी को बोला जा रहा है कि रिड्यूस कर दिया गया, ठीक है। मतलब कि सेवन हंड्रेड थर्टी सिक्स आपका टोटल यहाँ पे एसपी है, माइनस कर दिया गया इसमें से फाइव परसेंट, तो ये हो जाएगा seven hundred thirty six multiplied by ये हो जाएगा फाइव परसेंट हो सकते हैं फाइव अपन हंड्रेड। सॉल्व कर लेते हैं तो फाइव से मल्टीप्लाई करके हंड्रेड से डिवाइड कर देंगे तो मिल जाएगा सेवन हंड्रेड थर्टी सिक्स माइनस, यहाँ पे मल्टीप्लाई करिए फाइव से, फाइव सिक्स थर्टी का zero, three carry over and five three fifteen, fifteen and three eighteen, eighteen का eight, one carry over and five seven जा thirty five, thirty five and thirty six. तो यहाँ पर हंड्रेड अपान हंड्रेड यहाँ पर रहेगा, हंड्रेड से डिवाइड करेंगे ये जीरो जीरो कैंसिल हो जाएगा और डिवाइड करेंगे तो डेसिमल यहाँ पे आ जाएगा, है ना, एट के बाद, एट के लेफ्ट साइड में, तो यहाँ पर आ जाएगा आपको seven, seven hundred thirty six minus thirty six point eight. अब यहाँ माइनस करेंगे तो मिलेगा आपको क्या, पॉइंट एट है तो यहाँ पर मिलेगा पॉइंट टू और यहाँ पर हो जाएगा नाइन, यहाँ हो जाएगा नाइन और six, six hundred ninety nine point two zero rupees. तो इतना होगा, मतलब कि six hundred ninety nine rupees twenty पैसे टोटल कॉस्ट हो जाएगा, सॉरी टोटल एसपी हो जाएगा selling price, जब हम फाइव परसेंट रिड्यूस कर देंगे प्राइस में तब, ठीक है। तो रिड्यूस करने का जो यहाँ पे कॉन्सेप्ट दे रहा है ना, ये बस आपको बोल रहा है कि सिंपली रिड्यूस कर दीजिए, जो भी एसपी निकलेगा उसमें फाइव परसेंट कम करना है। तो फाइव परसेंट यहाँ पे कम करने का मतलब यही हुआ कि फाइव परसेंट निकाल करके और माइनस कर देंगे इसमें से इतना, तो यदि इसमें से माइनस करेंगे इतना तो हमारा निकलेगा इतना, जो कि हमारा फाइनल आंसर है। ओके, तो लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा और कमेंट जरूर करिएगा कुछ ना कुछ। Thank you so much for watching, bye.